भाषा और व्याकरण। गुब्बारे वाला, लाया हूँ जी मैं गुब्बारे, रंग बिरंगे प्यारे प्यारे। राजू आओ, सोनू आओ, गुड़िया रानी तुम भी आओ, ले लो तुम सारे के सारे, रंग बिरंगे प्यारे प्यारे। इस कविता में गुब्बारे वाला आकर्षक व लुभावने ढंग से अपने गुब्बारे बेच रहा है। वे अपनी बात को भाषा के माध्यम से बच्चों तक पहुँचा रहा है। इसी तरह परिवार में, पास पड़ोस में, बाजार में आदि जगहों पर हम बातचीत करके अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त दूर रहने वाले लोगों से हम पत्र लिखकर या टेलीफोन पर बात करके विचारों का आदान प्रदान करते हैं। भाषा यह वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। बोलचाल का यही माध्यम भाषा कहलाता है। भाषा के प्रकार। भाषा तीन प्रकार की होती है: मौखिक भाषा, लिखित भाषा, सांकेतिक भाषा। मौखिक भाषा मुंह से बोलकर अपने विचारों को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने वाली भाषा मौखिक भाषा कहलाती है। मनुष्य सबसे पहले मौखिक भाषा ही सीखता है। इसका प्रयोग लिखित भाषा से अधिक होता है, जैसे दूरदर्शन, रेडियो, फेसबुक, टेलीफोन पर बात करना मौखिक भाषा के उदाहरण हैं। लिखित भाषा लिखकर विचारों को अभिव्यक्त करने वाली भाषा लिखित भाषा कहलाती है। इस भाषा के द्वारा ही हम अपने ज्ञान, विज्ञान, साहित्य, संस्कृति आदि को सुरक्षित रखने में समर्थ हैं। पत्र, समाचार पत्र, पुस्तक, शिलालेख, ब्लैकबोर्ड पर लिखना आदि लिखित भाषा के उदाहरण हैं। भाषा के कौशल। सुनना, बोलना, लिखना और पढ़ना भाषा के चार कौशल हैं। इन्हीं चार कौशलों के द्वारा हम भाषा को सही रूप में समझ और सीख पाते हैं। सांकेतिक भाषा जब हम अपने भाव या विचार संकेतों अथवा इशारों के द्वारा प्रकट करते हैं तो संकेतों की उस भाषा को सांकेतिक भाषा कहते हैं। मातृभाषा। मातृभाषा वह भाषा है जो बालक सबसे पहले अपनी माँ व परिवार से सीखता है। जैसे हिंदी भाषी परिवार में जन्मे बालक की मातृभाषा हिंदी होती है। बोली सीमित क्षेत्र में प्रचलित भाषा का अल्प विकसित रूप बोली कहलाता है। एक राज्य में अनेक बोलियां प्रचलित हो सकती हैं। बोली में साहित्य की रचना प्राय नहीं होती। अवधी, ब्रज, खड़ी बोली आदि बोलियों में साहित्य की रचना हुई थी, परंतु आगे चलकर केवल खड़ी बोली ही भाषा का रूप ले पाई, जो वर्तमान समय में हिंदी के नाम से जानी जाती है। राष्ट्रभाषा हिंदी।
विश्व में अनेक भाषाएँ प्रचलित हैं, जैसे संस्कृत, हिंदी, अंग्रेज़ी, फ़ारसी, फ्रेंच, जर्मन आदि। हमारे देश भारत में भी संविधान द्वारा 22 भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। हिंदी उनमें से एक है। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली आदि राज्यों में यह भाषा बोली जाती है। इसलिए हिंदी राष्ट्रभाषा के रूप में प्रचलित है। लिपि, भाषा के लिखने की विधि या ढंग को लिपि कहते हैं। हिंदी, संस्कृत, नेपाली, मराठी भाषाएँ देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। व्याकरण व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा हम किसी भी भाषा को शुद्ध तथा अव्यवस्थित रूप से लिखना व बोलना सीखते हैं। यह हमारी भाषा का श्रृंगार है। बच्चों, आप जानते हैं कि भाषा वाक्यों से बनती है और वाक्य शब्दों के सार्थक समूह से बनते हैं तथा शब्दों के निर्माण में वर्णों की सार्थकता आवश्यक होती है, अर्थात वर्णों के स्वतंत्र और सार्थक समूह से शब्द तैयार होते हैं। अतः व्याकरण के निम्नलिखित अंग हैं: वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार, रूप विचार। वर्ण विचार। वर्ण विचार के अंतर्गत वर्णों के आकार, उच्चारण और उनके मेल से शब्द निर्माण का अध्ययन किया जाता है। शब्द विचार। शब्द विचार के अंतर्गत शब्दों की उत्पत्ति, विकास, निर्माण, अर्थ आदि का अध्ययन किया जाता है। वाक्य विचार। वाक्य विचार के अंतर्गत वाक्य के प्रकार, वाक्य का गठन, पदों के आपसी संबंध आदि का अध्ययन किया जाता है। रूप विचार। रूप विचार के अंतर्गत शब्दों के रूप परिवर्तन, उनकी रचना और भेद तथा उनके कार्य का अध्ययन किया जाता है। हमने सीखा, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। बोलचाल का यही माध्यम भाषा कहलाता है। भाषा के प्रकार: मौखिक, लिखित, सांकेतिक। सीमित क्षेत्र में प्रचलित भाषा का अल्प विकसित रूप बोली कहलाता है। भाषा के लिखने की विधि या ढंग को लिपि कहते हैं। व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा हम किसी भी भाषा को शुद्ध तथा व्यवस्थित रूप से लिखना व बोलना सीखते हैं। यह हमारी भाषा का श्रृंगार है।